दोस्तों, ये है Yamaha FZ25 का Moto GP Edition. Yamaha ने इसको न्यू लॉन्च किया है कुछ नए बदलाव के साथ। FZ25 में दो वेरिएंट आते हैं, तीन कलर ऑप्शन के साथ। ये FZ25 का Moto GP Edition colour है डुअल ABS के साथ। इसमें नए क्या बदलाव किए हैं, features क्या हैं, Mileage क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ इसके फ्रंट से। तो इसके वाइजर के ऊपर आपको मिलता है विंडशील्ड का ग्लास, जो कि पियानो ब्लैकनेस में दिया है, और यहाँ पर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन मिलता है। और इसके वाइजर के नीचे की साइड में आपको yamaha ल्यूब का लोगो और ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर आपको बल्ब में इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। और इसकी हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है फुली, और नीचे की साइड में आपको एलईडी प्रोजेक्टर लाइट देखने को मिल जाती है, जो कि एक अलग लुक के साथ आपको नाइट में काफ़ी ज़्यादा रोशनी प्रोवाइड करेगी। इसके फ्रंट मडगार्ड के ऊपर yamaha और एनर्जी का लोगो देखने को मिल जाता है, और यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले टायर की ग्रिप को देख सकते हैं। और इसके फ्रंट में आपको 282 mm डायमीटर की डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है, जो कि डुअल चैनल ABS इस बाइक में आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको 100 बाई एटी सेक्शन का टायर साइज दिया गया है, 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील मिलते हैं। सस्पेंशन के ऊपर yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है और इसमें आपको टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन मिलते हैं। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें आपको फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको yamaha की ऊपर की साइड में ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको गियर की neutral light, engine malfunction indication light और turn signal indication, ABS indication और मेन हेडलाइट इंडिकेशन। और यहाँ पर आपको फ्यूल की रीडिंग मिल जाती है, और यहाँ पर आपको आरपीएम की रीडिंग, और यहाँ पर किलोमीटर पर आवर स्पीड की रीडिंग, और यहाँ पर आपको ट्रिप मीटर को एडजस्ट करने के लिए बटन दी गई और यहाँ से आप इसकी जो है किलोमीटर की ट्रिप को देख सकते हो, जैसा कि यहाँ पर आप डिस्प्ले में मैंने आपको दिखा दिया है। और यहाँ पर आपको जो हैंडल बार रोड है वो आपको ब्लैक कलर की मिलती है, और इसके जो साइड मिरर हैं वो भी आपको काफ़ी यूनिक और काफ़ी प्रीमियम डिजाइन के मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको passing switch, low beam, high beam switch, और यहाँ पर आपको मेन हेडलाइट का स्विच, और नीचे आपको इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिलता है। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको इंजन किल का स्विच मिलता है, और नीचे की साइड में आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। तो अब बात करें इसके सबसे बड़े बदलाव की, तो इस बाइक की बॉडी में आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। जो भी बदलाव हुए हैं इसके कॉस्मेटिक चेंजेस को लेकर हुए हैं, जैसे कि इसके जो स्टिकर और जो ग्राफिक्स हैं वो कंप्लीटली चेंज कर दिए हैं। और इसके फ्यूल टैंक के काउल के ऊपर आपको एनियोस और एनर्जी का लोगो मिलता है, और यहाँ पर आपको FZ25 का स्टिकर दे दिया गया है। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर की साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको गोल्डन कलर में yamaha का लोगो देखने को मिल जाता है। और इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी कार्बन की फिनिश देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक दे रही है इस बाइक को। और इसके पैनल के ऊपर भी आपको मॉन्स्टर एनर्जी का स्टिकर देखने को मिल जाता है वाइट कलर और ग्रीन कलर के कॉम्बिनेशन में। इसके रियर में आपको मिल जाता है one forty by seventy section का टायर साइज। इसमें आपको एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और 17 इंचेस के ब्लैक कलर के शानदार एलॉय व्हील मिलते हैं और 220 mm की डायमीटर की डिस्क ब्रेक दे दी गई है। इसमें आपको डुअल चैनल ABS ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है। और यहाँ से आप इसके पीछे वाले टायर को देख सकते हो और यहाँ पर आपको एक बड़ा सा टायर हगर मिल जाता है। और इसके रियर में आपको seven step adjustable monocross type का सस्पेंशन मिल जाता है, जो कि आपको मोस्टली स्पोर्ट्स बाइक में देखने को मिलता है। अब इसकी सीट की बात करें तो इस बाइक में आपको स्प्लिट टाइप की सीट देखने को मिल जाती है, जो कि कंफर्ट के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का मटेरियल इस सीटों में यूज किया गया है। और यहाँ पर आपको एयर पास के लिए वेंट मिल जाता है और नीचे की साइड में आपको रैप्स your हट का स्टिकर मिल जाता है, जो कि ग्राफिक्स के साथ दिया गया है। और ओवरऑल इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी प्यारा है। और यहाँ पर आपको स्प्लिट टाइप के ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं और बीच में आपको yamaha का गोल्डन कलर का लोगो मिल जाता है। और इसकी जो टेल लाइट है वो आपको मिलती है एलईडी की और साइड में आपको हेलोजन टाइप के इंडिकेटर मिल जाते हैं और नीचे आपको मिल जाता है एक रिफ्लेक्टर और दोनों साइड में भी आपको जो है रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं इसके रियर वाले मडगार्ड के ऊपर। और यहाँ भी आपको मॉन्स्टर एनर्जी का लोगो मिल जाता है। इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 14 लीटर की दी गई है। इसके रियर की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड मिलता है, जो कि इसके टायर हगर में अटैच किया गया है। और यहाँ पर आपको इसका जो चेनसेट कवर है वो आपको फाइबर में मिलता है और प्लियन के लिए भी आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। और इसके बीच वाले सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको 160 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है इस बाइक में। और यहाँ पर आपको इसके साइड स्टैंड के ऊपर आपको एक इंजन कट ऑफ का सेंसर मिलता है। इस बाइक में आपको डबल स्टैंड ऑफर नहीं किया गया। और यहाँ पर आपको जो है और फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है, जो कि मैनुअल में है। और यहाँ पर आपको राइडर के लिए भी एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। और इसके इंजन के ऊपर आपको yamaha की ब्रांडिंग और इसके नीचे की साइड में आपको जो है एक सिंगल हॉर्न और यहाँ पर आपको इंजन काउल भी देखने को मिल जाता है। अब बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें आपको 249 सीसी का air cooled four stroke two valve S O S C B S six engine मिलता है, जो देता है 20.8 पी एस की पावर 8000 आरपीएम पर और 20.1 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है 6000 आरपीएम पर। इसमें आपको मिलता है फाइव स्पीड गियर बॉक्स। इसका कर वेट है एक सौ तिरपन के जी। और यहाँ से आप इसके इंजन की दूसरी साइड को देख सकते हो, जो कि आपको ब्लैक मैट फिनिश में देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको इंजन का काउल दिया गया और यहाँ पर इसके कॉर्नर पर देखोगे तो यहाँ पर आपको ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि बी एस सिक्स की पहचान मानी जाती है। और यहाँ पर आपको जो है राइडर के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ पर आपको ब्रेक पैड मिल जाता है, जो कि मेटल और क्रोम फिनिश के साथ दिया गया। और यहाँ पर आपको ब्रेकिंग का सिस्टम और यहाँ पर आपको प्लेन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट को देख सकते हो। इसके ऊपर जो प्लेट लगी है वो आपको फाइबर की मिलती है। अब दोस्तों मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को सुना देता हूँ। तो हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसे कि दोस्तों बाइक जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, तो अब आप यहाँ से इसके इंजन के साउंड को नोट कर सकते हो। अब दोस्तों जैसा कि इसका जो इंजन है वो टू फोर्टी नाइन का इंजन है और यहाँ से अब आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट कर सकते हो।
आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अब मैं बात करूं इसके माइलेज की, तो इस बाइक में आपको 30 टू 35 के एम पी एल का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस की, तो Yamaha FZ25 के dual channel ABS Moto GP edition की ऑन रोड कीमत है one lakh sixty three thousand four hundred twenty five rupees. ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है TANUSHKA AUTO YAMAHA Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को, जिससे कि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए आपके पास। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।